Hello viewers, welcome to my channel Angel Gabriel Tarots. आज मैंने ये वीडियो आप लोग के लिए स्पेशली बनाई है जिन लोगों को स्पिरिट गाइड से मैसेजेस चाहिए। People who wanted to know about the about what their spirit guides wanted to give message to you. आपके फ्यूचर में क्या होने वाला है, आपके करियर, आपके प्रोफेशनल लाइफ, आपके पर्सनल लाइफ से रिलेटेड spirit guides आपको क्या message देना चाह रहे हैं। मैं ये एक जनरल reading है, आपके सामने एक तीन एंजल्स हैं, ठीक है, क्रिस्टल्स हैं ये। आप इनमें से कोई भी चूज़ कर लीजिए जो आपको लगता हो कि मुझे यहाँ से message मिलेगा, यहाँ से मुझे message कन्वे होगा, ठीक है। This is angel number one, this is angel number two and this is angel number three. तो इसमें से कोई भी आपको जो लगती हो कि हाँ मुझे यहाँ से message मिलेगा, उसको आप पिकअप कर लीजिए, ठीक है। वीडियो को पॉज करके भी आप कर सकते हैं। मैं Angel 1 से शुरू करूँगी कि Angel 1 जिन लोगों ने चूज़ किया है, लेट्स सी आप लोग के लिए क्या message है और spirit guides आपको क्या message देना चाह रहे हैं। spirit guides आपको यहाँ पे message देना चाह रहे हैं कि बी अ स्पिरिचुअल पर्सन, धार्मिक बनने के या भगवान पे या अपने गॉड पे, इष्ट देव पे बिलीव रखिए। यहाँ पे message आ रहा है कि अगर किसी निर्धन व्यक्ति की अगर आप मदद कर सकते हैं, अमावस्या या पूर्णिमा वाले दिन अगर करते हैं, that will be very good. अगर आप फुल मून पे या डार्क मून पे कुछ किसी को डोनेट करते हैं, किसी की कुछ हेल्प करते हैं, तो आपके जो रुके हुए काम हैं वो बनने शुरू हो जाएँगे। तो यहाँ पे उपाय सबसे पहले ही ये रेमेडी का कार्ड आप लोग के लिए आया हुआ है कि मंदिरों में जा कर के घंटियाँ सुनना, ओम की चैंटिंग करना या किसी मंत्र का जाप करना निरंतर, ये बहुत अच्छा रहेगा आप लोग के लिए। इसको कर लीजिएगा जब भी आपको समय लगे। एक दिन दो दिन छूट जाता है कोई बात नहीं, लेकिन रेगुलर नहीं कर पा रहे हैं कोई बात नहीं, जॉब करते हैं, बिजी हैं या थक गए हैं बहुत ज़्यादा, तो इसको आप एक दिन दो दिन छूट गया लेकिन फिर से कंटिन्यू करिएगा, ठीक है। छो-, एकदम छोड़ मत दीजिएगा। आपको ये यहाँ पे message है दूसरा कि लाइफ में इस वक्त जो भी हो रहा है आपके साथ उसको एक्सेप्ट कर लीजिए। एक साइकिल दिख रही है आपकी, जो लाइफ साइकिल अभी जो चल रही है ना, जो भी दिनचर्या चल रही है, अभी जो जैसी ज़िंदगी चल रही है, आगे भी यहाँ पे message आ रहा है कि चेंजेस, छोटे मोटे चेंजेस आएंगे, मेजर चेंजेस, बहुत बड़े चेंजेस नहीं इसमें एंजल्स message नहीं कर रहे, बल्कि यहाँ पे छोटे मोटे चेंजेस आ सकते हैं आने वाले समय में। कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा चेंज आएगा आपके आपके प्रोफेशनल, आपके करियर, आपके पर्सनल लाइफ में। तो जो भी होगा वो चेंजेस एक्सेप्ट करिएगा, ठीक है। और नेचर से थोड़ा सा कनेक्ट होने की कोशिश करिए, जैसे कि पेड़ों में पानी डालना है, या पेड़ों के पास बैठना, या पार्क जाके घूमना, या किसी ट्रिप पे गए तो वहाँ पे कोई ऐसी जगह जहाँ हरियाली हो, वहाँ पे अगर आप सुकून से बैठेंगे तो आपके पास आ, message आ रहा है कि एक तो आप के पास आ, जब आप वहाँ से लौटेंगे ना तो कोई, मुझे यहाँ message हो रहा है कि पैसा आएगा आपके पास। आपके पास जो है वो फाइनेंशियली जो आ, जो जो जैसे होता है ना कि एक राह खुलती है, एक एक राह जैसे डायरेक्शन मिलना कि हाँ मुझे यहाँ से पैसा कमाने का यहाँ पे ऑप्शन मिल सकता है, या मेरे मेरे में इनकम में इंक्रीज़ हो सकता है, इंक्रीमेंट हो सकता है, इस तरीके की कुछ चीज़ मुझे दिख रही है। क्योंकि देखिए ग्रीन कलर हीलिंग का होता है, ठीक है। तो प्लांट्स के पास अगर आप उनके पास जाते हैं, पेड़ों को देखने मात्र से ही आपका हीलिंग जो है वो शुरू हो जाएगी। रोज़ ऐसा करिए, ठीक है। आपके गार्डन में या आपके बालकनी में जहाँ कहीं भी पेड़ अगर नहीं है तो प्लीज़ लगा लीजिए, और पेड़ पेड़ की सेवा करना, पेड़ों को जो है वो लगाना, ये सब बहुत अच्छा रहेगा। ग्रीन कलर हील करता है एक्चुअली, तो उसका ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करिए। ग्रीन कलर कपड़े पहन सकते हैं, अगर क्रिस्टल्स रखते हैं एवेंटोरेंट तो बहुत अच्छी बात है, या ग्रीन जेड क्रिस्टल आप अपने लिए यूज़ कर सकते हैं, वो भी आपको हील करेगा। ग्रीन कलर कपड़े या आ, खाने में भी हरी सब्जियां और ग्रीन कलर का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करिएगा तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। नेचर से कनेक्टेड रहेंगे तो और नेचुरल चीज़ें खाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। इससे आपकी बॉडी की हीलिंग होगी, इम्यूनिटी पावर भी बढ़ेगी। अपॉर्चुनिटीज़ का कार्ड है, दैट मीन्स ये सब होने और करने के बाद आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। थोड़ा पेशेंस रखिए, जल्दबाजी में कोई काम मत करिएगा, जल्दबाजी में कोई डिसीजन मत ले ले लीजिएगा। थोड़ा सा यहाँ पे message हो रहा है कि आप अंधेरे से रोशनी की तरफ अब जाएंगे, तो जो भी डार्क चीज़ आपके साथ हो रही थी, कुछ ख़राब हो रहा है या कुछ इशू या प्रॉब्लम हो रही थी, उससे आप धीमे धीमे निकल पाएंगे और अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। तो आप थोड़ा सा लोगों से मिलिए जुलिए, बहुत ज़्यादा अपने आप को किसी दायरे में बांध के मत रखिए कि वहाँ नहीं जाएंगे, हेजिटेशन हो रहा है, नहीं, जाइए, मिलिए, चैटिंग करिए, थोड़ा सा मिलिए जुलिए, थोड़ा सा ना आइडिया होगा कि क्या आपको करना है ज़िंदगी में। और पेशेंस के साथ करिए डिसीजन, धैर्य बना करके तब फैसले कोई लीजिएगा, सोच समझ के। किसी से डिस्कस भी कर सकते हैं आप।
एंजल्स message कर रहे हैं कि आपको करेज होना बहुत ज़रूरी है लाइफ में। अगर आप चाहते हैं कि आपको आप सक्सेसफुल हों तो बहादुरी या करेज होना, एक होता है ना सेल्फ डिटर्मिन्ड होना ज़रूरी है। किसी भी चीज़ को अचीव करने के लिए एक होता है ना कि मुझे चाहिए ही चाहिए, सेल्फ डिटर्मिन्ड होना, वो चीज़ यहाँ पे आपकी फीलिंग मुझे नज़र आ रही है कि उससे आपके आगे की ज़िंदगी में राह जो है खुलेंगे, रास्ते खुलेंगे आपके ज़िंदगी में। तो करेज बना के रखिएगा तो आपके लिए नए रास्ते खुलेंगे, क्योंकि यहाँ पे पाथ का ही यहाँ पे message आया हुआ है और एंजल्स कह रहे हैं कि करेज बना के रखें, थोड़ा सा हिम्मत बना के रखें और फैसले सोच समझ के लीजिएगा। तो देखते हैं कि लास्ट में आप लोग के लिए यहाँ पे क्या message आ रहा है। एक बार मैं देखूँ कि spirit guides आपको क्या message करना चाह रहे हैं। आपके पास एक अंदरूनी शक्ति है, बहुत बल है आप लोग, कैपेसिटी काफ़ी अच्छी है, स्ट्रेंथ है आप लोगों के अंदर, काम करने की क्षमता अच्छी अच्छी खासी है आप लोगों के पास। सेक्रेड हीलिंग का ही देखिए आप message अगेन वही message कर रहे हैं कि आपको इस वक्त हीलिंग की ज़रूरत है। सेक्रेड हीलिंग का मतलब ये होता है कि सेक्रेड यानी कि पूजा पाठ में जो जो भी आप अपनी energy यूज़ कर रहे हैं, आरती करने में या बेल बजाने में, घंटी बजाने में, तो वो जो साउंड है वो आपको हील करेगी। ठीक है, आप किसी रिलीजियस प्लेस पे अगर जाते हैं तो आपको अच्छा लगता है ना, किसी भी धार्मिक जगह पे जाते हैं तो अच्छा लगता है, तो बिल्कुल जाइए वहाँ पे थोड़ी देर बैठिए, मुझ आप पंद्रह बीस मिनट ही बैठ जाइए, ठीक है। उससे क्या होगा कि वहाँ की जो हवा है ना वो आपको ब्लेस करेगी, तो यहाँ वहाँ से भी ब्लेसिंग्स मिलेंगी आपको। घर पे अगर आपका मंदिर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप थोड़ा बाहर जा कर के एक हीलिंग का यहाँ message आ रहा है कि थोड़ी अपने आप को हील करिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। थोड़ा खुला महसूस करिए। फ्रीडम का कार्ड आया हुआ है जो कि मैं अभी आपसे कह ही रही थी कि बहुत ज़्यादा अपने आप को बांधिए नहीं किसी चीज़ में, लोगों से मिलिए, घूमिए फिरिए, थोड़ा बाहर जाइए और उठिए बैठिए लोगों के साथ। सीनियर्स कोई हैं आपके साथ तो उनसे थोड़ा मिलिए। अगर आप एक हाउस वाइफ हैं तो भी तो भी आपको यहाँ message आ रहा है कि आपको मंदिर में जा कर के, किसी रिलीजियस प्लेस पे जा कर के आपको जो भी अपना योगदान देना है वहाँ दीजिए, एक्टिविटीज़ की वहाँ की देखिए और थोड़ा सा फ्री रहिए। किसी से, किसी दोस्त से मिलने जाना है या किटी पार्टी करनी है, कुछ भी आपको जो अच्छा लगता है, या घर पे ही आपको एंजॉय करना है, कुछ भी फ्री होके रहिए। जैसे एक पक्षी होता है ना, वो कहीं भी उड़ के जा सकता है, उसको कोई रोक टोक नहीं है। तो देखिए अगला जना अगर कोई जना बांध रहा है आपको, बहुत ज़्यादा वो कर रहा है, तो प्रेशराइज कर रहा है, तो देखिए वो तो वो तो अपने आप को डैमेज कर रहा है, वो तो उसकी बात है, लेकिन आप अपने आप को डैमेज इस वजह से किए ले रहे हैं, तो वो चीज़ नहीं होना चाहिए। फ्री छोड़िए अपने आप को, अगला जना क्या कह रहा है क्या कर रहा है वो प्लीज़ उस पर ध्यान मत दीजिए, ठीक है। अपना सोचिए, देखिए कि ये चीज़ आपको करना ज़रूरी है। आप जब हील होंगे तब अपने फैमिली मेम्बर्स को देख पाएंगे ना, तो ये चीज़ है। तो यहाँ पे, यहाँ पे क्लियर हो गया होगा कि एक्चुअली में आप लोगों को क्या करना है, किस चीज़ पे ज़्यादा एम्फेसिस एंजल्स आपको message करने के लिए कह रहे हैं। तो I think message is very clear. I will start with angel number two. People who have selected this angel number two, let's start with this angel number, what the spirit guides wanted to give you the message. Let's see what the angel number two wanted to give you the message. I will keep it here. Topmost card has been came out at last. आखिरी में बहुत ही टॉप मोस्ट का कार्ड, मदर गॉडेस का कार्ड आया हुआ है। दैट मीन्स आपको बहुत ज़्यादा आशीर्वाद है माता का। Very good, very nice message it is. आप लोग को एंजल्स message कर रहे हैं, आपके spirit guides इस वक्त message कर रहे हैं कि इस वक्त आपको बहुत ही शांत रह के काम करने की ज़रूरत है। कुछ भी हो जाए, आसपास चाहे जितना भी शोर शराबा मच रहा हो, कोई कोई कुछ भी आपके ऊपर गुस्सा कर रहा हो, कुछ भी कर रहा हो, आप अपना काम प्लीज़ शांति से करिए। जैसे कि यहाँ ये भी message है कि अगर आप शादीशुदा हैं तो हस्बैंड या वाइफ के साथ आपको बहुत ही शांति के साथ चीज़ें डिस्कस करना चाहिए, तब आपके यहाँ पे चीज़ें सुधरेंगी। Be a cool and calm person in your relationship. Office में भी आपको इस वक्त बहुत शांति से सोच समझ के कोई डिसीजन या जो है बात करने की ज़रूरत है। कन्वर्सेशन भी जब करें तो बहुत शांति के साथ करें, चीज़ें जो हैं वो बिगड़ेंगी नहीं। एटलीस्ट स्ट्रेंथ बहुत है आपको। यहाँ एंजल्स message कर रहे हैं, जस्ट नो योर स्ट्रेंथ, अपनी ताकत को पहचानिए, अपनी क्षमता को पहचानिए, कितना कहाँ तक आप अपनी स्ट्रेंथ यूज़ कर सकते हैं। बेवजह की इधर उधर की चीज़ों में अपनी ताकत को मत बर्बाद करिए। आप अपनी स्ट्रेंथ को सही दिशा में सही चीज़ पर लगाइए तो आपको सक्सेस मिलेगी। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपको किस फील्ड में जाना जाना है, वहाँ अपना जो है योगदान करना है या स्ट्रेंथ लगानी है अपनी, ठीक। और अगर आप एक हाउसवाइफ हैं तो भी, अगर आप एक वर्किंग पर्सन हैं तो भी यहाँ पे message आ रहा है कि आपको अपनी शक्ति सही जगह पे लगाने की ज़रूरत है। स्ट्रेंथ बहुत है, गंभीरता है आपके नेचर में, यहाँ दिख रहा है काफ़ी गंभीर इसमें नेचर आपका दिख रहा है। और इसमें अगला जो message आ रहा है अपने आप को एक्सप्लोर करना सीखें। मतलब कभी कभी ऐसा होता है ना, कई कई लोग अपने आप की बातें कह नहीं पाते, अपने बारे में ही नहीं जानते, अगला जना आके उनको बताएगा तब उनको समझ में आता है। ये चीज़ नहीं होना चाहिए, आपको अपने बारे में खुद भी जानना ज़रूरी है। अगला जना ठीक है एडवाइस दे रहे होंगे, लेकिन खुद भी जानिए कि आप किस लिए बने हैं, आप सृष्टि में आए क्यों हैं, आपके, आपको किस लिए क्रिएट किया गया है, गॉड ने किस लिए क्रिएट किया है आपको। ये spirit guides आपको message कर रहे हैं। आप अपने जो आ, हो सकता है आपको कुछ message मिले, Angel नंबर्स या Angel सिंबल्स हो सकता है आपको देखने को मिले, या गार्डन में हो सकता है आपको कोई बर्ड दिख सकती है, तो इस तरह की चीज़ हो सकती है। तो अपने आप को उभारिए, यहाँ पे ये message आ रहा है, ठीक है। जितना अच्छा उभारेंगे उतना अच्छा आप अपने आप को जान पाएंगे, और ये तभी संभव है जब आप मेडिटेशन करेंगे। जब आप मेडिटेशन करते हैं तो चीज़ें आपके सामने खुल के आती हैं और आप अपने आप पे ध्यान देना शुरू करते हैं। ध्यान में जाइए, मेडिटेशन मतलब कि ध्यान में जाइए, ध्यान लगाइए अपने ऊपर। पाँच दस मिनट का ही केवल आप ध्यान लगा लीजिए तो भी सफिशेंट है। चीज़ें आपके लाइफ में सुधरेंगी, आपको आइडियाज़ मिलेंगे। spirit guides का message यहाँ यही आ रहा है कि आइडियाज़ आएंगे आपको, थॉट्स आपके बदलेंगे। तो जब थॉट्स बदलेंगे तो आप अपने आप को पहचान पाएंगे कि आप हैं कौन, क्या करना है। कई कई लोग को ही समझ में नहीं आता, तो ये मेडिटेशन के थ्रू आता है, ध्यान लगाएंगे तो आएगा। बर्निंग विथ लाइफ पैशन का पैशनेट होने का यहाँ पे आ रहा है। आप लोग बहुत पैशनेट हैं, नहीं हैं तो प्लीज़ हो जाइए, क्योंकि अपने काम के लिए पैशनेट होना बहुत ज़रूरी है। इंटरेस्ट आना, अगर आपका कोई इंटरेस्ट का काम ही नहीं है तो आप क्या पैशनेट हो पाएंगे। तो इसीलिए पैशन के साथ काम करिए, इंटरेस्ट के साथ काम करिए, मन लगा के काम करिए, पूरी energy के साथ काम करिए, ठीक है। और रेड कलर का ज़्यादा प्रयोग करिए, आप लोगों के लिए रेड कलर आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। फर्स्ट वाले Angel में तो ग्रीन कलर आ रहा था, आप लोगों में रेड कलर, आपका फायर एलिमेंट बहुत अच्छा दिख रहा है। अगर ये कमज़ोर है तो फिर आपको सक्सेस मिलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। फायर एलिमेंट को अच्छा करने के लिए आपको अग्निय तत्व जो होता है ना, अग्नि तत्व, अग्नि तत्व आपका अच्छा होना चाहिए उस वक्त। आ, जैसे कि आप उसमें रेड कलर के कपड़े पहनिए, ठीक है, रेड या ऑरेंजिश ही पहन सकते हैं, ऑरेंज कलर भी चलेगा। मंगलवार को जाकर के हनुमान जी की अगर आशीर्वाद लेते हैं तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छा है। हनुमान चालीसा पढ़ लीजिए सैटरडे और मंगलवार को, ठीक है, ट्यूसडे और सैटरडे बोथ डेज आपको हनुमान चालीसा पढ़ना चाहिए। नहीं पढ़ पा रहे हैं तो कम से कम हनुमान जी का नाम ही ले लीजिए। मंदिर में जाकर के पंडित जी से आशीर्वाद ले लीजिए और टीका लगवा के आइए।
फायर एलिमेंट सही रहेगा, मंगल आपका अच्छा बना रहेगा तो प्रॉपर्टी के योग भी बनते हैं उससे, ठीक है? प्रॉपर्टी के, ज़मीन के, इस सब के के भी योग बनते हैं। और मंगल हमारे ब्लड को भी दिखाता है तो ब्लड के सर्कुलेशन भी ठीक रहेगा, हेल्थ अच्छी रहेगी आप लोग की। फायर एलिमेंट को इस वक्त जागृत रखिए ताकि आलस से जो है वो ख़त्म हो, क्योंकि जिन लोग का अग्नि तत्व अच्छा होता है वो कभी भी आलस से नहीं करते, ठीक है। एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगी जो कि जनरली लोग नहीं जानते, कहीं भी बेफालतू की अगर लाइट जल रही है तो प्लीज़ उसको ऑफ करना सीख जाइए, आपका फायर एलिमेंट सही हो जाएगा। बेवजह की बिजली खर्च मत करिए, कहने का मतलब ये है इलेक्ट्रिसिटी का उपयोग उतना ही करिए लाइफ में जितना आपको ज़रूरत है, क्योंकि वो फायर एलिमेंट को भी दिखाता है, ठीक है। और रेड कलर की चीज़ें खाइए, जैसे अनार एप हो गया या आपका एप्पल हो गया या ड्रिंक्स ले सकते हैं आप रेड कलर के, ठीक है, इस तरीके से। तो ये आपको फ़ायदा करेगा। मैं नॉनवेज लेने को नहीं कह रही हूँ यहाँ पे, नॉनवेज और वाइन लेने को नहीं कह रही हूँ। जो सतोगुणी खाना है जो हमारे हेल्थ को अच्छा करता है, मैं उसकी बात कर रही हूँ, ठीक है। वो उससे कोई हेल्थ नहीं बनती ना उससे इम्यूनिटी कोई अच्छी होती है, ठीक है। तो फायर एलिमेंट में ये ध्यान रखिएगा कि हमें कोई भी तामसिक वस्तु नहीं खानी है। तामसिक मतलब तमोगुणी चीज़, जैसे नॉनवेज, वाइन और एग, ये सब कुछ हो गया। अगर आप ये चीज़ करते हैं आप खुद देखिएगा कि चेंज आएगा। और जो लोग चेंज नहीं कर पाते, क्या होता है कि चीज़ें बनती तो हैं लेकिन बिगड़ती भी उतनी है। पैसा आएगा चला जाएगा, रिश्ते बनेंगे टूटेंगे, फिर आ रहे हैं फिर वो आपस में झगड़ा हो रहा है, सब कुछ हो रहा है। पार्टनर बहुत अच्छा मिला है आपको, घर वाले आपको बहुत अच्छे मिले हैं, पैसा भी प्रचुर मात्रा, नौकरी अच्छी है, लेकिन फिर भी गड़बड़ चल रहा है और मेजर इश्यूज चल रहे हैं फैमिली में। ये इसलिए हो जाता है क्योंकि तमोगुणी में आप जी रहे होते हैं, आपका फायर एलिमेंट कहीं ना कहीं इतना ज़्यादा बिगड़ चुका होता है कि आप उसको हैंडल ही नहीं कर पाते। तो ये सब चीज़ें हो जाती हैं। तो या तो रेकी हीलर्स के पास जाइए, उनके इंस्ट्रक्शंस में रहिए। मैं भी एक रेकी हीलर हूँ, ठीक है, तो मैं भी इस चीज़ को जानती समझती हूँ कि लोग प्रॉब्लम्स आती हैं तो इस, इस तरह की। नेक्स्ट message है, बहुत अच्छा message, जैसे मैंने पहले ही बोला था, टॉप मोस्ट का कार्ड है अबेंडेंस और अवेयरनेस। चौकन्ने रहिए, आसपास क्या हो रहा है, लोग क्या कह रहे हैं आपके बारे में, क्या चल रहा है आपके आसपास, आस पड़ोस में क्या चल रहा है, ठीक है, ऑफिस में क्या चल रहा है। रिएक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप वहाँ जाके कुछ बोलिए नहीं, लेकिन सतर्क रहिए, देखिए समझिए क्या हो रहा है, तब कोई डिसीजन लीजिएगा। बहुत ही सोच समझ के लेंगे तो सक्सेस मिलेगी। और जैसे एंजल्स message कर रहे हैं कि कोई जना आपके साथ कोई चालाकी ना खेले, उसके पहले ही आप समझदारी से काम ले लीजिए। आपको समझ में आ गया मैंने क्या बोला? अबेंडेंस तभी आएगी आपके लाइफ में। प्रॉस्पेरिटी है, मदर गॉडेस की ब्लेसिंग्स है, जो मदर नेचर है ना, प्रकृति माँ, जिसको हम माँ पार्वती के रूप में भी जानते पूछते हैं, वो आपको इस वक्त आशीर्वाद दे रहे हैं। मदर गॉडेस, किसी भी गॉडेस की अगर आप पूजा करते हैं, बहुत अच्छी कृपा है आपके ऊपर। अगर आप किसी गॉडेस की पूजा नहीं करते तो मैं एक उपाय बता देती हूँ। हर फ्राइडे लक्ष्मी जी को, महालक्ष्मी जी को, दुर्गा जी को, सरस्वती जी को, किसी भी गॉडेस को जिसको आप मानते हैं, उनको जाके रेड या पिंक कलर के फूल अर्पित करके आइए मंदिर में। आपके मंदिर में ही अगर स्थापित हैं तो उसी दिन आपके मंदिर में ही कर दीजिए, ठीक है। ऐसा करेंगे तो चीज़ें लाइफ में अच्छी होंगी, बेहतर होंगी, आशीर्वाद रहेगा। लेट्स सी, ओ कार्ड्स पहले ही गिर गए। हीलर का ही कार्ड आया हुआ है। आपके अंदर एक हीलिंग energy की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अपने आप को प्लीज़ हील करवाइए। यहाँ पे message आ रहा है। मैं भी एक रेकी हीलर हूँ, मेरे पास आ सकते हैं, किसी और के अगर कांटेक्ट में हैं ऑलरेडी किसी हीलर से तो बहुत अच्छी बात है। अपनी हीलिंग करवाइए। हो सकता है आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप खुद भी एक हीलर अगर हैं, रेकी हीलर हैं, तो आप लोग के लिए message है कि please as a reiki healer आपको अपनी हीलिंग के भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कहीं ऐसा ना हो कि दूसरे की हीलिंग कर करके आप ही जो है वो बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हो जाएं। तो प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रखिए। लिमिटेड लोगों को ही केवल रेकी हीलिंग के लिए लीजिए और अपनी हीलिंग करिए, थोड़ा सा अपने लिए समय निकालिए, ठीक है। अगर ये चीज़ हो रही है या एक एक दिन एक एक दिन छोड़ के अगर आप हीलिंग कर रहे हैं तो प्लीज़ रेगुलर करिए, उसको रेगुलर में लेके आइए। आपको सेल्फ मास्टरी करने को कह रहे हैं यहाँ पे, अपने अंदर खुद जो है वो इतना ज़्यादा नॉलेज को गेन करना, मतलब होता ना कि आप खुद के अपने मास्टर हैं। आपके अंदर खुद एक नॉलेज है, एक विजडम है, एक ज्ञान है, खुद का आत्मज्ञान जिसको कहते हैं ना, वो है आपके अंदर। अगर वो ऑफ पड़ा हुआ है आत्मज्ञान आपके अंदर, आप जानते ही नहीं अपने बारे में, तो फिर थोड़ा सा वही मैं कहूँगी कि मेडिटेशन करिए। मेडिटेशन के थ्रू सब चीज़ें ठीक होती हैं। या किसी हीलर के पास जाइए तो आपको समझ में आएगा कि मुझे किस फील्ड में जा कर के नौकरी पकड़नी है, या मुझे किस फील्ड में जा कर के बिजनेस करना है, या किस फील्ड में जा कर के मैं जो पढ़ाई करनी है। अगर एक हाउस वाइफ है तो कैसे चीज़ें हाउस में मैनेज करनी है, ये चीज़ आपके जो नॉलेज है वो आपको धीमे धीमे समझ में आएगी करना क्या है। वैसे आप खुद के अपने मास्टर हैं। जो लोग अच्छा, जिन लोगों का चक्रा अच्छा है, इनका ऑरा क्लियर रहता है, मैं आपको बता दूं कि आप लोग का ऑलरेडी सेल्फ मास्टरी आपको मिली हुई है। टोपाज आपके लिए क्रिस्टल अच्छा रहेगा, ठीक है, टोपाज क्रिस्टल अच्छा रहेगा। टीचर हैं आप लोग, बहुत अच्छे टीचर हैं। टीचिंग लाइन आप लोग के लिए अच्छी यहाँ पे मुझे दिख रही है। किसी भी तरह का इंस्ट्रक्शन, जैसे कंपनी में इंस्ट्रक्टर्स होते हैं, उसकी पोस्ट भी बढ़िया रहेगी आप लोग के लिए। टीचिंग ये भी दिखाता है कि आप एडवाइस देने में लोगों को काफ़ी बेहतर हैं, काफ़ी अच्छे हैं। तो लोगों को एडवाइजेस दीजिए, अच्छी अच्छी एडवाइस दीजिए। कोई जना आपके पास आता है हेल्प के लिए तो उसको प्लीज़ मदद करिए, जो भी उसको एडवाइस चाहिए करिए, ठीक है। आपके बच्चों को अगर आपकी एडवाइस चाहिए, आपके परिवार वालों को आपकी एडवाइस चाहिए, दीजिए, उनको एडवाइस दीजिए, क्योंकि आपके अंदर सिखाने का रुझान है।
ठीक है? तो उसको यूज़ करिए। आप चाहे आप अपने नौकरी में करें, चाहे अपने घर अपने घर संभालने में करें, जहाँ भी आपको हो, कैसे भी करके इस क्वालिटी को दबाइए नहीं, इसको खुल के लेकर के लेके आइए सामने, ठीक है? ये message आप लोग को क्लियर हुआ होगा और मैंने उपाय भी बताया है कि क्या आपको करना है, ठीक है? तो आई थिंक message क्लियर है spirit guides की तरफ से। Let's start with angel number three. People who have selected this angel number three, let's start uh, with this angel number three and what the spirit guides wanted to give you the message. Let's see what they wanted to give you the message. Spirit guides आपको message कर रहे हैं कि आपको इस वक्त काइंड रहना है, बहुत उदारता और दयालुता के साथ आपको काम करना ज़रूरी है अपने लाइफ में। अगर किसी से कुछ गलती हो गई है तो उसको माफ़ कर दीजिए। इससे क्या होगा कि यूनिवर्स भी आपको माफ़ कर देगी। आपसे भी तो गलतियाँ होती होंगी ना कुछ अनजाने में, तो जैसा करेंगे वैसा भरेंगे, ये मुझे नज़र आ रहा है इसमें। तो आपको किसी से गलती हो गई है और मतलब जानबूझ के नहीं करी है उसने, मतलब गलती से हो गया है उसको, उसको पता नहीं है, तो माफ़ कर दीजिए उसको, ठीक है। जैसे ही आप माफ़ करेंगे, उदार बनेंगे, उदारता दिखाएंगे, काइंड रहेंगे, वैसे ही आपके काम बनने शुरू हो जाएंगे धीमे धीमे कुछ ही दिनों में। आपको यहाँ भी message है कि हो सकता है कि रात में आप थोड़ा इमोशनल फील करें, रात में नींद ना आए, किसी चीज़ को ले लेके सोचते रहें, सोचते रहें कि ये हो गया, वो हो गया, उसने ऐसा कह दिया, वैसा कह दिया, ये वो। तो प्लीज़ थोड़ा इसको कम करिए, एक्सेस में सोचना बंद कर दीजिए। क्या होता है कभी-कभी हम अपनी आंखें तो बंद कर लेते हैं, लेकिन फिर भी हमारे दिमाग में चीज़ें घूमती रहती हैं, फिर थोड़ी देर बाद आँख खुलती है बारह बजे करीब। ये चीज़ मैंने देखा है कई लोग के हो जाती है, नींद टूटती रहती है बीच बीच में। तो ये चीज़ नहीं होना चाहिए आपको। अब आप इमोशनल बहुत ज़्यादा हैं, तो मुझे लगता है कि आ, आपको ठीक से अपने, आ, अगर आपको नींद नहीं आ रही है तो एक तो पानी लीजिए और रात में खाना हल्का खाइए, ठीक है। दिन के टाइम खाना अच्छे से खाइए, लेकिन रात के समय खाना बहुत ही, आ, जैसे एक रोटी खा ली या कुछ हल्का फुल्का खा लिया आपने, या दूध ले लिया, इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब हल्का फुल्का आपको खाना है और पैर धो के सोइएगा, आपको नींद अच्छी आएगी। अगर आप भगवान का नाम लेकर के चैंटिंग किसी मंत्र की करते हैं तो उससे भी नींद आएगी। तो या अगर इससे करने से भी नहीं आ, आती है, आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो फिर I will suggest that you should go to any reiki healer. किसी हीलर के पास जाइए, वो आपकी हीलिंग करेगा प्रॉपर, ताकि आपको नींद आ सके। और ये जो चीज़ें जो लाइफ में बिगड़ रही हैं, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, वो चीज़ें आपके लाइफ से जो नेगेटिविटी है वो खींच के वहाँ वो निकाल देगा, ठीक है। तो किसी हीलर के पास जाइए, मैं भी एक हीलर हूँ। और आपको यहाँ message ये भी आ रहा है कोई डायरेक्शन दिखाने की कोशिश कर रहे हैं आपको spirit guides, कोई एक डायरेक्शन, कोई दिशा आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये दिशा अच्छी है, ये डायरेक्शन अच्छा है आप लोग के लिए, तो उसी डायरेक्शन में चलने की कोशिश करिए। कोई जैसे होता है ना कभी कभी हम दिशा जानने की कोशिश करते हैं, समझ में नहीं आता, या किसी सीनियर पर्सन से भी आप ये एडवाइस ले सकते हैं। कोई आपके मदर फादर या आपके जो बड़े भाई बहन जो एक्सपीरियंस हैं, या आप ही के फील्ड में कोई सीनियर कोई फ्रेंड है, तो उससे थोड़ा सा एडवाइस लीजिए कि लाइफ में करना क्या है, उनके जो एक्सपीरियंसेस हैं उनके बारे में जानिए। एंजल्स message कर रहे हैं कि इस वक्त आपको अपना जो इनसाइट है, बी ओपन टू एन्चैंटमेंट, मतलब कि आपको अपने जो भी इनसाइट है आपका, जो भी आप सोचते समझते हैं उसको positive डायरेक्शन में करके चलें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जैसे होता है ना कि देखने का नज़रिया, आपके देखने का नज़रिया जो है वो अच्छा होना चाहिए। आप लोगों का देखने का नज़रिया अच्छा होता है, अच्छा आप बना सकते हैं, अगर कोशिश करेंगे तो बिल्कुल सक्सेस मिलेगी। जैसे ही आपका नज़रिया बदलेगा ना, वैसे ही आप देख पाएंगे कि ज़िंदगी में आपको किस डायरेक्शन में जाना है, आपके लिए क्या अच्छा है। तो अपने डायरेक्शन, अपने जो नज़रिया है उसको थोड़ा सा बदलिए। एक ही क्लासिकल चीज़ पे किसी ने कह दिया, सुन लिया, कर लिया, नहीं। आपकी जो इंट्यूशन है वो क्या कह रही है उस पर ध्यान दीजिएगा। आपके अंदर आत्मा क्या कह रही है एक बार वो भी करके सुन के देख लीजिएगा, तब देखिएगा आप खुद चेंज महसूस करेंगे। आपका बहुत ही ब्राइट फ्यूचर है अगर आप ऐसा करते हैं तो। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका उज्जवल भविष्य है, काफ़ी अच्छा भविष्य मैं देख पा रही हूँ। मतलब अंधेरे में रोशनी देना, ये ऊपर वाला आपको आशीर्वाद दे रहा है कि आपको अंधेरे में भी वो रोशनी दिखाएगा। बस उस दिशा को पकड़ लीजिए, देखिए, समझिए, वो दिशा अगर अच्छी लग रही है आपको, वो डायरेक्शन अच्छा लग रहा है कि मुझे इस डायरेक्शन में जाना चाहिए, तो बिल्कुल जाइए। इससे आपका फ्यूचर बहुत ब्राइट है और आपके अंदर बहुत करेज दिख रहा है मुझे। आने वाले समय में आपके अंदर काफ़ी हिम्मत रहेगी, चीज़ें जो चाहना पाए पाना चाहेंगे वो मिलेगी आपको, अचीव करेंगे आप, करेज रहेगा आपके अंदर। Let's see other messages. Spirit guides यहाँ message कर रहे हैं कि अपनी बॉडी को इस वक्त मूव कराइए, एक्टिव रहिए और एक्टिव रहिए और इन्जॉय भी करिए अपनी लाइफ अपने लवमेट के साथ। मतलब किसी इवेंट्स पे जाना है, पार्टी में जाना है या कहीं इन्जॉय करना है, घर पे ही इन्जॉय अगर करना चाह रहे हैं तो मतलब इन्जॉयमेंट का यहाँ पे इन्जॉय करेंगे आप। लाइफ को खुशी से जीना, हैप्पीनेस रहना, और कभी भी आलस से मत पकड़ के बैठिएगा। यहाँ पे ये message आ रहा है, हमेशा एक्टिव रहिए, कुछ ना कुछ करते रहिए, छोटा मोटा कुछ भी कुछ काम करते रहिए। अपनी अंतरात्मा की आवाज़ को, जैसा मैं अभी बता ही रही थी कि अपनी अंतरात्मा की आवाज़ को सुनने की कोशिश करिए, आपकी आत्मा क्या कहना चाह रही है। मेडिटेशन जो लोग करते हैं वो इस चीज़ को ज़्यादा अच्छे समझ पाएंगे। जो लोग मेडिटेशन नहीं करते हैं उनके लिए एडवाइस है, प्लीज़ मेडिटेशन करिए, पाँच दस मिनट का ही ध्यान लगा लीजिए, आपकी, आप ही लोग के लिए अच्छे के लिए है। लगाइए ज़रूर, ध्यान ज़रूर लगाइए, क्योंकि ध्यान से आपके लाइफ में आपको चीज़ें समझ में आती हैं, ठीक है। और आत्मा आपकी क्या कह रही है, क्योंकि देखिए आत्मा सब कुछ जानती है। ये जो भौतिक शरीर है ना, ये मोह माया में पड़ करके कुछ भी इधर उधर गड़बड़ करने लगता है, लेकिन जो आत्मा है वो वो कहती रहती है नहीं ये सही नहीं है, ये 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 सही है, तो उसको सुनने की कोशिश करिएगा, ठीक है। और आपको जैसे मैंने बताया ध्यान लगाइए, उससे आपकी बॉडी हील होगी, आपकी सोल भी खुश होगी, वो भी हील्ड होगी, ठीक। आपके अंदर एक अंदरूनी ज्ञान है छुपा हुआ है, एक विजडम का कार्ड आया हुआ है, कोई नॉलेज है आपके अंदर, बहुत ही अच्छा प्रचुर मात्रा में लाइफ का एक्सपीरियंस है आपके अंदर, उसको यूज़ करिए, उसको यूज़ करिए, वो आपको हिम्मत देगा, वो आपको ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, ना कि अगला जना आपको एडवाइस दे आकर के। सुन लीजिए, बात दूसरी है, लेकिन अच्छा लगे तो करिए, अदरवाइज़ एक बार अपने आप की भी सुनिए कि आपको क्या अच्छा या क्या बुरा लगता है, जो भी जो भी है, तो आपके अंदरूनी जो ज्ञान है उसको ज़्यादा एम्फेसिस दीजिए। मेरे कहने का मतलब ये है यहाँ पे, ठीक है। तो यही message आ रहा है स्पिरिट गाइड से, तो आई थिंक message क्लियर हुआ होगा और आप लोगों को मैंने बताया भी है कि क्या करना है क्या नहीं, ठीक है। तो I think the message is very clear. Thank you so much, thank you so much.